Hello students, previous video में आप लोगों ने जाना कि रिएजेंट क्या होता है, सबस्ट्रेट क्या होता है, प्रोडक्ट क्या होता है, इंटरमीडिएट क्या होता है और रिएक्शन मैकेनिज्म जो होता है उसका मतलब क्या है। तो आपको मैं रिवाइंड करा देता हूँ कि रिएक्शन मैकेनिज्म वो पाथवे है जिसके थ्रू हम दिखाते हैं कि रिएक्टेंट से फाइनली प्रोडक्ट कैसे फॉर्म हुआ। अब देखिए, उस प्रोसेस के दौरान कुछ बॉन्ड ब्रेक होते हैं, कुछ बॉन्ड फॉर्म होते हैं। तो अब हम जानते हैं कि ऑर्गेनिक रिएक्शंस में बॉन्ड ब्रेकिंग कितने टाइप की होती है, बॉन्ड जब टूटता है तो किस तरह से वो बॉन्ड ब्रेक हो सकता है। तो देखिए, बॉन्ड ब्रेकिंग दो तरह की होती है। The first one is heterolytic and the second one is homolytic bond breaking. आइए देखते हैं सबसे पहले हेट्रोलिटिक बॉन्ड ब्रेकिंग। तो देखिए, वर्ड जो है हेट्रो, इसका मीनिंग होता है different. Hetero means different and lytic का मतलब होता है टू ब्रेक, तोड़ना। आइए देखते हैं एग्जाम्पल, उससे आपको क्लियर होगा। Let us take an example of bromomethane. हमने लिया ब्रोमोमीथेन और रिएक्शन के कंडीशंस में क्या हो रहा है, ये जो सिग्मा बॉन्ड है यहाँ से ब्रेक हो रहा है और ब्रेक होने के बाद हो क्या रहा है, इस सिग्मा बॉन्ड में जो दो इलेक्ट्रॉन्स है, दोनों इलेक्ट्रॉन ब्रोमीन के पास जा रहे हैं। तो यहां पे बन रहा है CH3 positive Br negative. अब ये जो बॉन्ड ब्रेकिंग का तरीका है इसको बोलते हैं हेट्रोलिटिक बॉन्ड ब्रेकिंग, क्योंकि इसके अंदर ये जो दोनों इलेक्ट्रॉन थे, ये दोनों इलेक्ट्रॉन एक ही एटम के पास चले गए। तो ये बात एनसीईआरटी में भी क्लियरली डिफाइन कर रखी कि हेट्रोलिटिक बॉन्ड ब्रेकिंग में बॉन्ड ब्रेक होने के बाद दोनों इलेक्ट्रॉन किसी एक एटम के पास चले जाते हैं, यानी एक तो बहुत ही अमीर हो जाता है और एक जो है बिल्कुल ही बेचारा गरीब हो जाता है। एक पे आता है प्लस चार्ज, एक पे क्या आता है माइनस। तो इस तरह की बॉन्ड ब्रेकिंग को हम बोलते हैं हेट्रोलिटिक बॉन्ड ब्रेकिंग। आइए देखते हैं अगला एग्जाम्पल। इस एग्जाम्पल में हमने लिया टर्शरी ब्यूटाइल क्लोराइड। ये जो एग्जाम्पल है इसको बोलते हैं टर्शरी ब्यूटाइल क्लोराइड, क्योंकि ये जो कार्बन हमने देखा जिससे क्लोरीन जुड़ा है इसकी डिग्री क्या है, 3। अब एक बात बताइए, कार्बन और क्लोरीन में ज्यादा इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी किसकी होती है? क्लोरीन की होती है। क्लोरीन की होती है अप्रॉक्सीमेटली 3 और कार्बन की होती है 2.5, जिसकी वजह से ये जो बॉन्ड है ऑलरेडी ये पोलर है, यानी ये इलेक्ट्रॉन जो है वो क्लोरीन की तरफ शिफ्ट हो रखा है हल्का सा, जिस वजह से क्लोरीन पे ऑलरेडी पार्शियल नेगेटिव है और कार्बन पे ऑलरेडी डेल्टा पॉजिटिव है, यानी chlorine is already slightly electron rich and carbon is slightly electron deficient. Reaction के प्रोसेस में ये बॉन्ड टूटा और दोनों इलेक्ट्रॉन एक ही फ्रेगमेंट के पास यानी क्लोरीन के पास चले जाते हैं, जिस कारण क्लोरीन पे नेगेटिव आता है और कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आता है। तो इस तरीके से जो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग इक्वल थी वो क्या होगी, अनइक्वल। किसी एक फ्रेगमेंट के पास ही सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स का चले जाना, उसको क्या बोलते हैं हम, हेट्रोलिटिक बॉन्ड ब्रेकिंग। और किस तरह के बॉन्ड में होने के चांसेस इसके ज्यादा होते हैं, it is more possible in polar covalent bonds. वो कोवेलेंट बॉन्ड जिनमें पोलैरिटी ज्यादा होती है, यानी पार्शियल चार्ज ज्यादा आते हैं, वहां पे ऑटोमेटिकली इलेक्ट्रॉन के फ्लो होने के चांसेस ज़्यादा होंगे। जैसे इस केस में क्लोरीन की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज़्यादा है तो इलेक्ट्रॉन का फ्लो उसी तरफ हुआ, किसकी तरफ हुआ, जिसकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज़्यादा होगी। आइए देखते हैं अगला एग्जाम्पल। इसमें आपको देखना है कि कार्बन और लिथियम का बॉन्ड जो है ये अगर ब्रेक हुआ तो इलेक्ट्रॉन का फ्लो कहाँ होगा। तो स्टूडेंट्स लिथियम जो होता है उसकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी की वैल्यू होती है 0.9 और जो कार्बन होता है इसकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी की वैल्यू होती है 2.5। यानी lithium is actually electropositive and carbon is much much more electron negative. तो ये जो इलेक्ट्रॉन है ऑटोमेटिकली ये कार्बन की तरफ ज़्यादा शिफ्ट होगा, यानी कार्बन पे पार्शियल नेगेटिव आएगा और लिथियम पे पार्शियल पॉजिटिव आएगा। तो अगर ये बॉन्ड टूटा तो ऑब्वियसली इसमें इलेक्ट्रॉन्स की इक्वल शेयरिंग तो नहीं हो पाएगी और ये इलेक्ट्रॉन्स कार्बन की तरफ चले जाएंगे because carbon is much more electron negative. तो यहाँ बनेगा CH3 negative और साथ में क्या बनेगा, Li positive. आइए स्टूडेंट्स अब जानते हैं होमोलिटिक बॉन्ड ब्रेकिंग के बारे में। होमो का वर्ड मतलब क्या होता है? होमो वर्ड का मतलब होता है सेम और लाइटिक का मतलब ऑलरेडी मैंने बता दिया टू ब्रेक, सेम तरीके से ब्रेक करना। अब इसका मतलब क्या है आइए देखते हैं। Let us take an example of ethane molecule. ये इथेन का मॉलिक्यूल है और इसमें कार्बन और कार्बन के बीच में ये सिग्मा बॉन्ड बना हुआ है जिसके अंदर दो इलेक्ट्रॉन लाई कर रहे हैं। अब हम क्या करेंगे, अब देखिए इस केस में मान लीजिए हम बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर और लाइट प्रेजेंट करते हैं। जैसे लाइट का मतलब होता है फोटोन, तो यहाँ पे हम फोटोन डालते हैं या उसके अलावा हाई टेम्परेचर प्रोसेस करते हैं। तो ऐसे केस में क्या होता है, वो लाइट या वो हीट यहाँ सप्लाई होगी, फोटोन यहाँ आएगा जिससे इस बॉन्ड में वाइब्रेशंस होंगे और इन दोनों में से एक इलेक्ट्रॉन जो होगा वो इलेक्ट्रॉन कार्बन के पास जाएगा इधर और एक इलेक्ट्रॉन इस कार्बन के पास चला जाएगा। यानी आपने देखा जो इलेक्ट्रॉन जो बॉन्ड टूटा, बॉन्ड टूटने के बाद इलेक्ट्रॉन्स की इक्वल यानी सेम क्या हुई, शेयरिंग हुई। ये जो सेम शेयरिंग होती है इलेक्ट्रॉन्स की बॉन्ड ब्रेकिंग जो होता है इसको बोलते हैं होमोलिटिक बॉन्ड ब्रेकिंग, यानी बॉन्ड ब्रेकिंग होने के बाद दोनों एटम्स को इक्वल इलेक्ट्रॉन्स मिलना। इससे यहाँ बन जाएगा CH3 dot CH3 dot। ये डॉट क्या है, ये वही इलेक्ट्रॉन है जो इस कार्बन को मिला है, इसके दो यूनिट्स यहाँ बन जाएंगे। ये स्पीसी जो यहाँ पे जनरेट होती है इसको बोलते हैं फ्री रेडिकल। ये फ्री रेडिकल क्या होता है, कार्बोकेटायन क्या होता है, कार्बनायन क्या होता है, ये अपन अगले कुछ वीडियोस में जानेंगे। पर अभी हमारा सिर्फ इस मतलब इससे जानना है कि होमोलिटिक बॉन्ड ब्रेकिंग का मतलब क्या होता है। अब देखिए अगर इसमें आप ध्यान दें तो कार्बन और कार्बन दोनों की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी यहाँ पे क्या आ रही है, सेम आ रही है, यानी ये जो बॉन्ड है it is non polar, इसमें पोलैरिटी है ही नहीं। तो इस तरह की बॉन्ड ब्रेकिंग होने के चांसेस वहाँ ज़्यादा होते हैं जब बॉन्ड में लो पोलैरिटी होती है या पोलैरिटी बिल्कुल ही नहीं होती। और जनरली ये प्रोसेस होता है लाइट की प्रेजेंस में या हाई टेम्परेचर की प्रेजेंस में। तो अगर ये लाइट की प्रेजेंस में होता है तो इस प्रोसेस को बोलते हैं फोटोलाइसिस। फोटोलाइसिस का मतलब है फोटोन की प्रेजेंस में, लाइट की प्रेजेंस में ब्रेक करना। और अगर हीट की प्रेजेंस में हम इसको करते हैं तो इसको बोलते हैं थर्मोलाइसिस, यानी to break in the presence of heat. तो स्टूडेंट्स इसका एक और एग्जाम्पल देखते हैं। Let us से अपने पास क्लोरीन का मॉलिक्यूल है और इसका अगर हम होमोलिटिक बॉन्ड ब्रेकिंग करेंगे तो इसे क्या मिलेगी, एनर्जी मिलेगी। एनर्जी मिलेगी तो एक इलेक्ट्रॉन इस क्लोरीन के पास जाएगा और एक इलेक्ट्रॉन इसके पास जाएगा, जिससे दो क्लोरीन डॉट यानी दो क्लोरीन के रेडिकल जनरेट होंगे। एक बात का ध्यान दीजिए, ये जो एरो है इसको ध्यान से देखिए। ये जो एरो है इसकी शेप कुछ ऐसी है। अगर आप ध्यान दें नॉर्मल एरो कुछ ऐसी होती है और ये उसका हाफ है। ये जो हाफ एरो है it signifies कि कितना इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है या कितना इलेक्ट्रॉन है इसके अंदर। It denotes only single electron. इसलिए यहाँ पे दो पॉइंट्स होते हैं इस तरीके से और यहाँ पे एक ही लाइन शो कर रखी है। इस स्पेशल एरो को जो हम यहाँ शो करते हैं इसको हम फिश हुक एरो भी बोलते हैं, क्योंकि फिश को जो कैच करने वाला हुक होता है वो भी बिल्कुल ऐसा ही होता है, तो इसको फिश हुक एरो भी नाम दिया जाता है। तो स्टूडेंट्स आपने क्या जाना, हेट्रोलिटिक बॉन्ड ब्रेकिंग होती है कौन से बॉन्ड्स में, पोलर कोवेलेंट बॉन्ड्स में, जिसमें इलेक्ट्रॉन सारे के सारे किस तरफ चले जाते हैं, मोर इलेक्ट्रॉन नेगेटिव एटम्स के पास चले जाते हैं। उसके बाद आपने देखा कि मिथाइल और लिथियम के बीच में बॉन्ड में कैसे इलेक्ट्रॉन की ब्रेकिंग, कैसे बॉन्ड ब्रेकिंग होगी। फिर हमने देखा होमोलिटिक बॉन्ड ब्रेकिंग होती है नॉन पोलर या स्लाइटली पोलर बॉन्ड्स में with the help of light and और heat. Okay guys, thanks for watching. In the next video you're gonna learn about carbocation, carbanion, free radical. Thanks for watching and please share and subscribe.